दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों इसका नसीब अच्छा है, वरना एक सेकंड में बीजेपी दफ्तर पर कब्जा कर सकती हूं। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के रोड शो के दौरान हुई हिंसा के बाद से सियासी संग्राम छिड़ गया है। इसको लेकर के बीजेपी ने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और तृणमूल कांग्रेस पर करारा प्रहार किया है। वहीं ममता बनर्जी ने भी भारतीय जनता पार्टी को अपने सख्त तेवर दिखाए हैं। दीदी ने बीजेपी को चेतावनी देते हुए कहा है कि तुम लोगों का नसीब अच्छा है कि मैं यहां शांत बैठी हूं, वरना तो मैं एक सेकंड में दिल्ली के बीजेपी दफ्तर और तुम्हारे घर पर कब्जा कर सकती हूं। ममता बनर्जी ने बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह पर तीखा हमला बोलते हुए कहा है कि अमित शाह क्या भगवान है जो उनके खिलाफ कोई प्रदर्शन नहीं कर सकता है। ममता बनर्जी का यह बयान कोलकाता में अमित शाह के रोड शो में हुई हिंसा के सामने आया। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अमित शाह ने रोड शो के दौरान बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस के समर्थकों के बीच झड़प से हुई थी। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने अपने रोड शो पर तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं पर ईंट और पत्थर फेंकने का आरोप लगाया था। जी हां दोस्तों, अगली बहुत बड़ी खबर आ रही है, हाफिज सईद का साला मक्की गिरफ्तार, मुंबई हमले में है मोस्ट वांटेड। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान ने आतंकवादी संगठन जमात उद दावा के प्रमुख हाफिज सईद के साले और मुंबई हमले के मोस्ट वांटेड आतंकवादी अब्दुल रहमान मक्की को गिरफ्तार कर लिया है। अब्दुल रहमान मक्की की गिरफ्तारी पंजाब प्रांत के गुजरांवाला में हुई है। मक्की की गिरफ्तारी जमात उद दावा, फताह ए इंसानियत फाउंडेशन और जैश ए मोहम्मद से जुड़े 11 संगठनों पर बैन लगाने के कुछ ही दिन बाद हुई है। आतंकवादी संगठन जमात उद दावा ने मक्की का काफी प्रमुख था, वह दूसरी कमान का नेता के रूप में जाना जाता है। मक्की भारत के खिलाफ जहर उगलने के लिए ही जाना जाता है। साल 2010 में भारत विरोधी बयान को लेकर के वह सुर्खियों में रह चुका है। उसने पुणे के जर्मन बेकरी में धमाके में 8 दिन पहले मुरादाबाद में भाषण दिया था और पुणे समेत भारत के 3 शहरों में आतंकवादी हमले करने की भी धमकी दी थी। भारत की मांग पर अमेरिका ने मक्की को आतंकवादी घोषित किया था। अब्दुल रहमान मक्की एक वीडियो में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती देते हुए कश्मीर को आजादी दिलाने की बात कहता हुआ नजर आ चुका है। भारत के खिलाफ हमेशा जहर उगलने वाले मक्की के सिर पर करीबन 13 करोड़ रुपए का इनाम है। मक्की तालिबान, रसगाम मुल्ला और अलकायदा सरगना अल जवाहिर का भी वो बहुत करीबी रह चुका है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान के जमात उद दावा, फताह ए इंसानियत फाउंडेशन और जैश ए मोहम्मद में भी यह कार्रवाई की है। आतंकवादी संगठन पर कार्रवाई नेशनल एक्शन प्लान के तहत हुई है। एनएपी के तहत जेयूडी और आईएफआई के स्वामित्व वाली 500 से अधिक संपत्तियां अब तक पंजाब प्रांत में जब्त की जा चुकी है।
पंजाब गृह मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक पंजाब के 36 जिलों में जेयूडी और आईआईएफ के स्वामित्व वाले स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, डिस्पेंसरी, एंबुलेंस और स्टीमर बोट को पंजाब सरकार ने अपने कब्जे में ले लिया है। पंजाब गृह मंत्रालय के सूत्रों ने यह भी खुलासा किया है कि जेयूडी और एफआईएफ से संबंधित सभी संपत्तियों को अब प्रांतीय सरकार ने अपने कब्जे में ले लिया है। अब्दुल रहमान मक्की की गिरफ्तारी संगठन पर दूसरी सबसे बड़ी कार्रवाई है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, मोदी को रोकने के लिए चुनाव नतीजों से पहले एक्टिव हुई सोनिया गांधी, विपक्षी नेताओं को किया फोन। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 के सातवें चरण की वोटिंग से पहले यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी विपक्षी दलों को एकजुट करने में जुटी हुई हैं। सोनिया गांधी ने विपक्षी दलों के प्रमुख नेताओं से फोन करके कहा है कि 22, 23 और 24 मई को क्या आप दिल्ली में रहेंगे। इसका मतलब साफ है कि नतीजों से पहले ही सोनिया गांधी विपक्ष के नेताओं की बैठक के लिए खुद अपने कंधों पर जिम्मेदारी लेते हुए कवायद तेज कर दी है। दरअसल कांग्रेस विपक्षी दलों की बैठक बुलाती है, ऐसे में यह साफ संदेश देखने की कोशिश की जा सकती है कि भले ही हम सब प्री पोल गठजोड़ का हिस्सा न हो, लेकिन हम मोदी के खिलाफ लड़े और एकजुट हैं। एक संदेश यह भी देने की होती है कि हमारे गठबंधन को ध्यान में रखा जाए और किसी एक दल के बजाय गठबंधन को ही सरकार बनाने का न्योता मिलना चाहिए। लोकसभा चुनाव अभी पूरा ही नहीं हुआ है कि इसी बीच से ही गठबंधन की पहल विपक्ष दल के नेताओं ने शुरू कर दी है। सरकार बनाने को लेकर के राजनीतिक पार्टियों ने कमर कसनी शुरू कर दी है। सिर्फ राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए और संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए ही नहीं बल्कि थर्ड फ्रंट में भी यह कवायद शुरू हो गई है। लोकसभा चुनाव के नतीजे 23 मई को आएंगे। ऐसे में अगर इस चुनाव में किसी दल या गठबंधन को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला तो देश का सियासी समीकरण पूरब से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण तक पूरी तरीके से बदल जाएगा। इसीलिए कांग्रेस के नेतृत्व वाली यूपीए की अध्यक्ष सोनिया गांधी पूरी तरीके से सक्रिय हो गई हैं। पिछले दिनों आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात की थी। इस दौरान दिल्ली के विपक्षी दलों को 21 मई को बैठक की योजना बनाई गई है।
जी हाँ दोस्तों,
तो अगली बड़ी खबर है, पेटीएम ने लॉन्च किया क्रेडिट कार्ड, हर शॉपिंग पर कैशबैक। जी हां दोस्तों, पेटीएम ने एक नए तरीके का क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। इसके लिए कंपनी ने सिटी बैंक के पार्टनरशिप की है। शॉपिंग को लेकर के इसमें नए ऑफर दिए जाएंगे। इसे यूनिवर्सल अनलिमिटेड कैशबैक के नाम से प्रचार किया जा रहा है। यह फ्री नहीं है। इस कार्ड के लिए आपको हर साल पांच सौ रुपए देने होंगे, लेकिन अगर आप एक साल में पचास हजार की शॉपिंग पर यह चार्ज नहीं देना होगा आपको। जी हाँ दोस्तों, पेटीएम क्रेडिट कार्ड के लिए आप पेटीएम ऐप से आवेदन कर सकते हैं।
कंपनी
ने दावा किया है कि इस क्रेडिट कार्ड के साथ अनलिमिटेड एक परसेंट कैशबैक दिया जाएगा। हर महीने कैशबैक कार्ड में क्रेडिट कार्ड कर दिया जाएगा। कंपनी ने एक स्टेटमेंट में कहा है कि पेटीएम क्रेडिट कार्ड यूजर्स के शॉपिंग बिहेवियर देखकर ऑफर दिया जाएगा। इस कार्ड पर पेटीएम की तरफ से दस हजार रुपए तक का प्रोमो कोड मिलेगा, लेकिन इसके लिए आपको कम से कम दस हजार रुपए खर्च करने होंगे। पेटीएम फर्स्ट कार्ड नेशनल ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल में भी काम करेगा, यानी इसे दूसरे देश में भी यूज किया जा सकता है। आपको बता दें कि अभी पेटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड सिर्फ इंटरनेशनल एक्सपेक्ट होता था, जबकि इस बार कंपनी ने सिटी बैंक के साथ करार किया है और इसे वीजा नेटवर्क की वजह से दूसरे देशों में एक्सपोर्ट होगा। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों लोकसभा चुनाव 2019, जानिए क्या होता है एग्जिट पोल, कैसे निकलते हैं आंकड़े। जी हां दोस्तों, हिंदुस्तान में सत्रहवीं लोकसभा चुनाव चल रहे हैं। इस बार लोकसभा सात चरण में हो रहे हैं। अब तक छह चरण के मतदान पूरे हो चुके हैं। आखिरी और सातवें चरण के आठ राज्यों के उनसठ सीटों पर मतदान 19 मई को होंगे। इसके बाद 23 मई को काउंटिंग होगी और पता चलेगा कि वो 543 लोग कौन है जिसे जनता ने संसद भेजने के लिए चुना है। जी हां दोस्तों, इससे पहले भी सोशल मीडिया पर दलों की हार जीत को लेकर के सियासी कवायद लगाई जा रही है। कोई ओपिनियन पोल, कोई चुनावी सर्वे तो कोई पर्सनल ओपिनियन दे रहा है, लेकिन सबसे सटीक आकलन एग्जिट पोल का होता है। इससे पता चल जाता है कि किस पार्टी के पक्ष में हवा चल रही है, कौन सा दल इस चुनाव में बाजी मारेगा। आइए आपको बताते हैं कि आखिर एग्जिट पोल होता क्या है, कैसे निकालते हैं एग्जिट पोल के आंकड़े। जी हां दोस्तों, इससे समझने से पहले चुनावी सर्वे की गणना के बारे में आपको बताते हैं। एग्जिट पोल से समझने से पहले सबसे पहले चुनावी, क्योंकि इसी प्रक्रिया से होकर के गुजरता है एग्जिट पोल। तो मोटा मोटा यह है कि चुनाव के दौरान निर्वाचकों, वोटरों के बीच बातचीत, अलग अलग राजनीतिक दलों, कैडेट्स के बीच हार जीत को लेकर के पूर्वानुमानों के आकलन की एक पूरी प्रक्रिया होती है, जिसे चुनावी सर्वे कहा जाता है। ये सर्वे अलग अलग तरीके के होते हैं और आधार भी अलग अलग होता है। इसी में शामिल होता है एग्जिट और ओपिनियन पोल। जी हां दोस्तों, आखिर क्या होता है एग्जिट पोल? दोस्तों एग्जिट पोल हमेशा मतदान के आखिरी दिन ही होता है। जिस दिन वोटिंग होती है उस दिन डाटा इकट्ठा किया जाता है। आखिर फेज में वोटिंग के दिन जब मतदाता वोट डाल करके निकल रहा होता है, उससे पूछा जाता है कि उसने किसको वोट दिया और उस आधार पर किए गए सर्वेक्षण से जो व्यापक नतीजे निकल के आते हैं इसे ही एग्जिट पोल कहा जाता है। आमतौर पर टीवी चैनल वोटिंग के आखिरी दिन एग्जिट पोल ही दिखाते हैं। जैसा कि मान लीजिए 19 मई को सात चरण के वोटिंग खत्म हो जाएगी और शाम सात बजे आप टीवी पर जो चुनावी सर्वे देखेंगे वो एग्जिट पोल ही होगा। इससे यह दिखाया जाता है कि कौन से दल के प्रत्याशी जीत रहे हैं और किस दल के प्रत्याशी हार रहे हैं। जी हां दोस्तों, पहली बार एग्जिट पोल की शुरुआत आखिर कब हुई थी? आपको बता दें कि एग्जिट पोल शुरू करने का श्रेय नीदरलैंड के एक समाजवादी और पूर्व राजनेता मार्सेल वान डैम को जाता है, जिन्होंने 15 फरवरी उन्नीस सौ सड़सठ को पहली बार इस्तेमाल किया था। नीदरलैंड में हुए चुनाव में उसका आकलन सटीक बैठ जाता है, जबकि भारत में इसकी शुरुआत का श्रेय Indian Institute of Public Opinion के मुखिया एडिट जी कोस्ट को जाता है। चुनाव के दौरान इस विधि द्वारा जनता के मिजाज को परखने के लिए वो पहले व्यक्ति थे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, इमरान खान चारों खाने चित कहां से चुकाएंगे 90 अरब डॉलर का कर्ज। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान के संकट में घिरी अर्थव्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से आखिरकार 6 अरब डॉलर का सहारा मिल गया। आईएमएफ की शर्तें अभी तक भले ही स्पष्ट नहीं हो पाई है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय संस्था इस्लाम पर राजस्व बढ़ाने समेत कई सुधार बदलाव पर दबाव जरूर डालेगी।
पाकिस्तान के इमरान खान की देरी से आईएमएफ दरवाजा खटखटाने के लिए आलोचना हो रही है। इमरान खान भुगतान संकट को टालने के लिए अपने मित्र देशों चीन और सऊदी अरब से कर्ज ले रहे हैं, लेकिन आखिरकार उन्हें आईएमएफ के पास जाना ही पड़ गया। पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था की रफ्तार सुस्त पड़ी है, सब्जियों और फलों के दाम आसमान छू रहे हैं और निर्यात संघर्ष कर रहे हैं। पिछले महीने अपने कैबिनेट में फेरबदल करते हुए इमरान खान ने अपने सहयोगियों और वित्त मंत्रालय असद उमर को हटाकर के अब्दुल हाफिज शेख को पद सौंप दिया था। यह 1990 के बाद से तीसरी बार है जब पाकिस्तान आईएमएफ कार्यक्रम में शामिल हुआ है। इसकी अवधि तीन वर्ष है। शेख के मुलाकात पाकिस्तान के विदेश मुद्रा भंडार और आयात कर्ज में भुगतान से लेकर के करीबन 12 डॉलर का फर्क है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान कुल विदेशी कर्ज 90 अरब डॉलर का है। आईएमएफ इस साल पाकिस्तान को दो अरब डॉलर की राशि मिलेगी, जो कर्ज को देखते हुए बहुत ही कम है। पाकिस्तान कर्ज के जाल में पूरी तरीके से फंस गया है। पाकिस्तान के कर्ज लेने की शुरुआत 27 मार्च उन्नीस सौ बावन से शुरू हुई। उसने जब विश्व बैंक से रेलवे और विकास के लिए 27.2 मिलियन डॉलर का कर्ज लिया। इसके बाद से पाकिस्तान की हर सरकार से यह सिलसिला बना रहा। आईएमएफ से मुलाकात पाकिस्तान कर्ज वर्तमान में जीडीपी का 70 फीसदी पहुंच चुका है, जो 2018 के जीडीपी का 60 प्रतिशत था। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान आईएमएफ से 11 बार उधार ले चुका है और लगभग हर बार विदेशी मुद्रा भंडार बनाए रखने के लिए आईएमएफ बेल आउट पैकेट का सहारा लेती है ताकि भुगतान संकट को टाला जा सके।